बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास फाइव होप सो आप सब लोग ठीक होंगे, अपनी वेकेशन जो हैं वो इंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन हमने अपनी जो इंजॉयमेंट है उसके साथ साथ अपनी स्टडी को भी कंटिन्यू रखना है, ठीक है। सो क्लास फाइव जो आज हम डिस्कस करने लगे हैं वो unit number eight matter and material का जो टॉपिक है मेल्टिंग, फ्रीजिंग एंड कंडेंसेशन, ठीक है। ये तीन हमने टॉपिक जो है वो डिस्कस करने हैं। हमारे जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, what is melting, यानी मेल्टिंग क्या होती है, how does solid melt, solid जो है वो कैसे मेल्ट कर रहा होता है, what is freezing, freezing क्या होती है और कंडेंसेशन क्या होती है। ये तीनों चीज़ें आज हमने अपनी डिस्कस करनी है, ठीक है। So open your books, five class page number seventy two open कर लें। उसमें जो टॉपिक है मेल्टिंग वो हम डिस्कस करेंगे कि मेल्टिंग क्या होती है। Melting matter change it from a solid to liquid, ठीक है। मेल्टिंग क्या करती है, जो मैटर है, मैटर हमने पीछे भी पढ़ लिया, कोई भी चीज़ जो एग्जिस्ट कर रही होती है वो क्या होती है, मैटर होती है। तो मैटर जो सॉलिड है उसको हम लिक्विड में कन्वर्ट कर देते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, ये मेल्टिंग है। It does this by giving it more energy. कहता है कि हम ये इस तरह कर सकते हैं कि जो सॉलिड है हम उसको एनर्जी ज़्यादा दें तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। It work like this, इस तरह काम करता है कि particles in a solid have little energy, they do, do not need it because they do not move around, remember they are packed together. कहता है कि इस तरह काम कर सकते हैं कि जैसे अगर सॉलिड जो जो सॉलिड में पार्टिकल होते हैं उनके अंदर एनर्जी होती है वो बहुत थोड़ी होती है। हमने ये भी पढ़ा था ना कि सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो पैक टुगेदर होते हैं, एक दूसरे के साथ इतने जुड़े हुए होते हैं कि उनके अंदर कोई स्पेस ही नहीं होती, ठीक है। तो उन्हें वो जब मूव ही नहीं करते तो उनमें एनर्जी कहाँ से आएगी, उन्हें एनर्जी की ज़रूरत ही नहीं होती, उनमें एनर्जी क्या होती है वो कम होती है, ठीक है। लेकिन पार्टिकल जो लिक्विड में होते हैं उनके अंदर एनर्जी ज़्यादा होती है। Particles in a liquid have more energy than those in a solid. जो लिक्विड के पार्टिकल हैं उसके अंदर एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है बनस्बत इसके कि सॉलिड से। They need it because they need to move around more. कहता है कि इसलिए इन्हें ज़रूरत किस लिए होती है एनर्जी की, क्योंकि उन्होंने इर्द गिर्द मूव करना होता है, इनमें स्पेस होती है, लिक्विड के पार्टिकल के अंदर स्पेस होती है, उन्होंने मूव करना होता है, इसलिए उन्हें एनर्जी चाहिए होती है। So to turn a solid into a liquid you need to give the particle in a solid more energy. इसलिए हमने जब सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करना तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें सॉलिड को मोर एनर्जी देनी पड़ती है ताकि वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। And heat is a type of energy. हम जो एनर्जी है वो किस तरह प्रोवाइड कर सकते हैं, हीट की फॉर्म में। हीट जो है वो एक एनर्जी की टाइप है, ठीक है। Most solid melt when they reach a certain temperature. जो बहुत ज़्यादा सॉलिड होते हैं, जो मोस्टली सॉलिड होते हैं, वो तब मेल्ट करते हैं जब उनका एक मखसूस टेम्परेचर उन्हें मिल जाता है। This temperature is different for all material. कहता है कि ये टेम्परेचर जो होता है वो तमाम मटेरियल के लिए, हर मटेरियल के लिए डिफरेंट होता है, ठीक है। For solid water the melting point is zero degree Celsius. जो आइस होती है, ठीक है, उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो ज़ीरो सेल्सियस होता है। For gold it is more Than thousand Celsius thousand degree ठीक है? कहता है कि जो सॉलिड वाटर उसके लिए हमें ज़ीरो डिग्री सेल्सियस होता है मेल्टिंग पॉइंट ठीक है? वो ज़ीरो पे भी जो है वो मेल्ट कर दे, लेकिन जैसे कि गोल्ड है, उसको हमें मेल्ट करवाने के लिए हमें थाउज़ेंड डिग्री सेल्सियस इतना हाई टेम्परेचर देंगे, तब जो है वो गोल्ड मेल्ट होगा। So rubbing a bar of solid gold between your hand will never turn into a liquid कहता है कि अगर एक आपके पास कोई गोल्ड की एक वायर है या बार है आपके पास, अगर आप उसको अपने हाथों के दरमियान रब करते हैं तो वो मेल्ट नहीं होगा। क्योंकि हमारे, हम अगर अपने हाथों को रब करते हैं तो वो इतना टेम्परेचर नहीं ला सकते कि वो सॉलिड मेल्ट कर सकें। लेकिन अगर हम आइस क्यूब जो है, उसको अपने हाथों में रख के रब करें तो वो क्या हो जाता है, वो मेल्ट हो जाता है, क्योंकि उसके लिए इतना ही टेम्परेचर उसे चाहिए होता है। ठीक है? Heating solid matter give the particle energy जब हम सॉलिड मैटर जो है उसको हीट करते हैं तो उस पार्टिकल्स को उनके जो सॉलिड के पार्टिकल हैं उसको क्या मिल रही होती है? एनर्जी मिल रही होती है। Once the temperature reach the melting point of that material, the particle have enough energy to move far enough away from each other for the solid to change into a liquid, even gold. कहता है कि जब हम टेम्परेचर दे रहे होते हैं तो एक पॉइंट ऐसा आता है कि जो सॉलिड के पार्टिकल हैं उनके पास इतनी एनर्जी हो जाती है वो एक दूसरे से दूर जा सकते हैं, ठीक है, वो मूव कर सकते हैं। चाहे वो कोई आइस क्यूब है या जो है वो गोल्ड भी है, ठीक है। जब गोल्ड का टेम्परेचर उसे मिलेगा, यानी थाउज़ेंड डिग्री सेल्सियस जब गोल्ड को टेम्परेचर मिलेगा तो गोल्ड भी मेल्ट हो जाएगा, ठीक है, गोल्ड भी लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक हो गया। उसके बाद आ जाए फ्रीजिंग। हम जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है, freezing. Freezing matter change it from a liquid into a solid. Freezing क्या है, मैटर को हम चेंज कर देते हैं लिक्विड से सॉलिड, यानी हमने पहले क्या किया था, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट किया, उसको हमने जो प्रोसीजर था उसको नाम क्या दे दिया, मेल्टिंग का। लेकिन अब अब हमने जो क्या करना है, उस लिक्विड को सॉलिड में कन्वर्ट कर देना। It does this by taking away energy. पहले हमने मेल्टिंग में जो सॉलिड था उसको एनर्जी दे के लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया, अब हमने लिक्विड से एनर्जी लेके उससे एनर्जी निकाल के उसको हमने सॉलिड में कन्वर्ट करना है। So it is opposite of melting. तो ये फ्रीजिंग और जो मेल्टिंग है वो क्या ऑपोजिट हो गए एक दूसरे के, ठीक है। When liquid is frozen the particle stop moving and become closer and closer until the liquid become a solid. जब हम लिक्विड को फ्रोजन करते हैं, ठीक है, उससे एनर्जी निकाल रहे होते हैं उसके पार्टिकल से, तो उसके पार्टिकल पार्टिकल्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो मूव करना छोड़ देते हैं, ठीक है, वो स्टॉप हो जाते हैं और इतने क्लोज आना शुरू हो जाते हैं कि वो क्लोज होते होते सॉलिड हो जाते हैं, ठीक है, वो जो पार्टिकल जो होते हैं वो पैक टुगेदर हो जाते हैं। All liquids have a freezing point that is measured by temperature. तमाम लिक्विड जो है उनका फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो हम किससे मेजर कर सकते हैं, टेम्परेचर से। This point is same as the melting point for the substance in its solid state. कहता है कि ये पॉइंट जो है बिल्कुल सेम है जो हमने मेल्टिंग पॉइंट में पढ़ा कि हर जो मैटर है उसको मेल्ट करने के लिए एक सर्टन टेम्परेचर चाहिए होता है, तो इस तरह हर मैटर को फ्रीज करने के लिए भी एक सर्टन टेम्परेचर होता है।
When the temperature of the liquid fall below this point it turn into a solid. जब लिक्विड का जो टेम्परेचर है, जितने टेम्परेचर पे वो लिक्विड स्टेट में था, अगर हम उसका टेम्परेचर उस पॉइंट से कम करना स्टार्ट कर देते हैं तो वो लिक्विड क्या होता है, वो सॉलिड में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। When you burn a candle the wax start to melt when the temperature reach about 60 degree Celsius. हम कैंडल जलाते हैं, ठीक है, जो उसकी मोम होती है, जो वैक्स होती है, वो तब मेल्ट करना स्टार्ट करती है जब वो उस वैक्स को 60 डिग्री टेम्परेचर मिलता है, ठीक है। The wax would remain as liquid if it stayed near the heat because it would become hotter and hotter. कहता है अगर जो वैक्स है वो हीट के पास ही पड़ी रहे तो वो जो है वो लिक्विड फॉर्म में ही रहेगी, ठीक है, क्योंकि उसे हीट मिलती जा रही है, मिलती जा रही है, तो वो वैक्स लिक्विड फॉर्म में रहेगी। However gravity cause the liquid wax to run down the side of the candle. लेकिन क्या होता है कि जो ग्रेविटी की वजह से जो लिक्विड वैक्स जो थी वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हुई थी, वो क्या करती है, वो नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है। As it does it move away from heat and its temperature start to fall. जैसे वो नीचे की तरफ मूव करती है, हीट से दूर जाती है, उसका टेम्परेचर जो है वो सडनली फॉल करे, उसका टेम्परेचर बिलो होना स्टार्ट हो जाता है। When it falls back to sixty degree it start to become a solid again. जब जैसे ही उसका टेम्परेचर जो है वो सिक्सटी डिग्री से बिलो होता है तो वो अगेन सॉलिड में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है, ठीक है। It may even become a solid before reaching the bottom of the candle. कहता है कि ये ऐसा भी होता है कि वो नीचे बॉटम, कैंडल के बॉटम से पहुँचने से पहले वो सॉलिड में कन्वर्ट हो जाती है जो वैक्स होती है। ऐसा क्यों होता है कि उसका जो टेम्परेचर है वो सडनली डिक्रीज हो गया, ठीक हो गया। उसके बाद जो हमारा टॉपिक है वो है condensation. Condensation happen when a gas is cooled so much that it become a liquid. Condensation क्या होती है, कोई भी ऐसी गैस हम उसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा लो कर दे कि वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, condensation. This happen because the particle in the gas lose energy and start moving together, ठीक है। उस गैस के अंदर क्या होती है एनर्जी, जो उसके पार्टिकल होते हैं वो एनर्जी को लूज करते हैं और मूव करना स्टार्ट कर देते हैं, तो वो क्या किस फॉर्म में आ जाते हैं, लिक्विड की फॉर्म में आ जाते हैं, ठीक है। हमने ये पढ़ा ना कि जो लिक्विड होता है उसमें पार्टिकल जो होते हैं वो मूव कर रहे होते हैं, ठीक है, उनके पास एनर्जी होती है इसलिए वो मूव कर रहे होते हैं। अगर हम इसकी एग्जांपल देखें तो वो एग्जांपल क्या है कि you can see how condensation work for yourself on a cool day. Breathe on to a window, the gas that leave your body as breath start to become a liquid on the cooled window. कहता है कि एक सर्द दिन, जैसे आजकल वैसे भी सर्दियाँ, ठीक है, तो आप क्या करें, जब जिस दिन बहुत ज़्यादा सर्दी होती है तो जो ग्लास विंडो होता है, विंडो की ग्लास होती है, उसके ऊपर ब्रीथ करते हैं, तो आपके अंदर से जो ब्रीथ के ज़रिए जो गैस आई है बाहर, उसका टेम्परेचर जो है वो सडनली इतना डिक्रीज़ हो गया है ठीक है, वो विंडो के ऊपर जैसे ही टकराता है तो उसका जो होती है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। आप अक्सर जो होते हैं बच्चे वो ऐसा कर कर के उसके ऊपर शेप्स और वर्ड्स लिख रहे होते हैं, ठीक है, ग्लास के ऊपर। तो इस प्रोसेस को हम क्या कह रहे होते हैं, ये कंडेंसेशन का प्रोसेस है। उसके बाद जो आपका क्वेश्चन बन रहा है वो क्या है, व्हाट इज़ कंडेंसेशन, ठीक है। कंडेंसेशन क्या है, the change of gaseous state of matter into its liquid state is called condensation. जब हम गैस स्टेट मैटर, गैस जो स्टेट है वो भी मैटर की एक स्टेट है ना, ठीक है, उसको हम कन्वर्ट किसमें कर देते हैं, लिक्विड में, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, वो condensation. How do solid melt, solid कैसे और कब मेल्ट होता है। Solid melt when they reach a certain temperature, solid तब मेल्ट करते हैं जब उसका एक मखसूस टेम्परेचर उसे मिल जाता है। This temperature is different for all materials, ये टेम्परेचर सारे मटेरियल्स के लिए डिफरेंट होता है, ठीक हो गया। उसके बाद जो आपके असाइनमेंट है वो यही है कि आपने question number four and five को राइट करना है, ठीक है। और यही आपकी डायरी है कि आपने जो आज टॉपिक पढ़े हैं उसको लर्न करना है। Question number four and five को राइट करना है और लर्न भी करना है, ठीक हो गया। ओके, अल्लाह हाफिज़।